दोस्तों, radiomanmeet पर एक बार फिर आपका स्वागत है। इस बार हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया कार्यक्रम, moviemasala। जी हाँ, moviemasala यानी फिल्मों का मसाला क्या है। हिंदी सिनेमा के लिए 2023 अभी तक ठीक-ठाक ही रहा है और पिछले दो महीने से तो धुआंधार धमाकेदार रहा है। जवान और गदर 2, इन दोनों ने जो गदर मचाया है बॉक्स ऑफिस पर, उसने हिंदी सिनेमा को एक नई जान दी है और आने वाले समय में ये गदर, ये धमाका रुकने वाला नहीं है। जी हाँ, इसी सिलसिले में हम बात कर रहे हैं आने वाली दो ऐसी फिल्मों की जिनमें ज़बरदस्त टक्कर देखने को मिलेगी। Tiger VS Tiger, एक टाईगर श्रॉफ जिनकी फ़िल्म गनपथ आ रही है और दूसरे टाइगर यानी अपने सल्लू भाई यानी salmankhan जिनकी tiger3 आ रही है। और दोनों फिल्मों के आने के बीच में बहुत कम अंतर है। टाईगर श्रॉफ की फ़िल्म गनपथ जो रिलीज़ हो रही है 20 अक्टूबर 2023 को, और salmankhan की फ़िल्म टाइगर वो रिलीज़ होगी दीपावली पर। त्योहारों का सीजन है दशहरा, दीपावली, और इसके बीच में दो धमाकेदार फिल्में। टाईगर श्रॉफ जो एक एक्शन हीरो के रूप में जाने जाते हैं, हालाँकि पिछला कुछ समय उनके लिए बहुत अच्छा नहीं रहा है। उनकी फिल्में उतनी कामयाब नहीं हुई, उस स्तर पर कामयाब नहीं हुई जिस स्तर पर उम्मीद की जा रही थी। और salmankhan वो तो हमेशा हिट रहते ही हैं, उनके हिट होने में शक नहीं है। लेकिन अब हिट होने का अर्थ सिर्फ कुछ हफ्ते फिल्म चल जाना नहीं है। अब तो लड़ाई 500 और हज़ार करोड़ की है, जिसे जवान और गदर ने और आगे बढ़ा दिया है। देखना है कि अब ये दोनों फिल्में जब आपस में टकराएंगी बॉक्स ऑफिस पर, हालांकि दोनों के बीच में काफ़ी अंतराल है, लेकिन ये अंतराल इतना कम है कि यदि एक फिल्म कोई भी असफल रही तो दूसरी को उसका फ़ायदा मिलेगा। फ़िल्म गनपथ में टाईगर श्रॉफ के साथ कृति सेनन भी हैं। कृति सेनन हाल ही में राष्ट्रीय पुरस्कार पाने के कारण चर्चा में है, लेकिन इसमें उनका अभिनय कम और एक्शन हमें देखने को ज़्यादा मिलेगा। एक मज़ेदार बात यह है कि गनपथ में अमिताभ बच्चन भी दिखाई देंगे। अमिताभ बच्चन की उपस्थिति क्या इस फिल्म को नया मोड़ दे पाएगी, क्या नई ऊंचाई दे पाएगी, यह अभी कोई नहीं कह सकता। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि अमिताभ की उपस्थिति से कुछ फ़र्क तो पड़ ही सकता है।
टाईगर श्रॉफ की फ़िल्म के मुकाबले में सलमान खान की tiger3 को देखें तो उसमें एक तरफ़ सलमान खान है, दूसरी तरफ़ उनके साथ उनके साथ कैटरीना कैफ है और इसमें इमरान हाशमी भी है। यानी कि मसाला, तड़का इसमें भी है। इसमें आपको कैटरीना कैफ भी एक्शन भूमिका में दिखाई देंगी। उनको एक्शन रोल में देखना सचमुच एक नया अनुभव हो सकता है। tiger3 में शाहरुख खान भी दिखाई देंगे। जो उसका ट्रेलर जारी हुआ है, जो उसके पोस्टर्स जारी हुए हैं, उसमें शाहरुख खान की एक झलक है। और ये माना जा रहा है कि शायद ये पठान के बाद की आगे की फ़िल्म साबित होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें पठान का ज़िक्र भी आएगा। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे निवेदन है कि हमारे चैनल को लाइक करें, इसको सब्सक्राइब करें और इसके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको हमारे अपडेट्स मिलते रहें। radiomanmeet आपके लिए हमेशा ऐसे ही मनोरंजक और कुछ जानकारीपूर्ण कार्यक्रम लेकर आता रहेगा। धन्यवाद। सलमान खान की टाइगर सीरीज की यह तीसरी फ़िल्म है और पिछले कई साल से इस फ़िल्म का इंतज़ार करते रहे हैं। ये फ़िल्म पहले रिलीज़ होनी थी, लेकिन इसकी डेट आगे बढ़ती रही है। डेट आगे बढ़ने की बहुत सारी वजहें हैं, लेकिन ये है कि उसका बेसब्री से लोग इंतज़ार कर रहे हैं। और एक मज़े की बात यह है कि सलमान खान ने इस फ़िल्म को रिलीज़ करने के लिए दीपावली का समय चुना है। दीपावली का समय जब त्योहारों का समय होता है और लोग त्योहारों में बिज़ी होते हैं, ऐसे समय में उन्होंने एक फ़िल्म देकर के, अपनी फ़िल्म, महत्वाकांक्षी फ़िल्म लेकर के आए हैं वो, और ज़ाहिर है कि वो इस त्यौहार को और मज़ेदार बनाना चाहते हैं। टाईगर श्रॉफ की फ़िल्म 20 अक्टूबर को रिलीज़ होगी और सलमान खान की फ़िल्म दीपावली पर। यानी टाईगर श्रॉफ के पास लगभग 20 दिन का समय होगा कि वो पर्दे पर अपना कोई चमत्कार दिखा सके, बॉक्स ऑफिस पर कोई कमाल दिखा सके। 20 दिन कम नहीं होते हैं। 20 दिन में फ़िल्म 500 और हज़ार करोड़ का आंकड़ा पार कर सकती है या उसको छू सकती है। लेकिन ऐसे समय में जब लगातार फ़िल्में आ रही हैं, तब टाईगर श्रॉफ क्या कर पाएँगे, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन ये तय है कि सलमान खान की फ़िल्म आने के बाद, यानी tiger3 आने के बाद, टाईगर श्रॉफ की चमक कम हो जाएगी। क्यों कि तब सब लोग सिर्फ सलमान खान की tiger3 देखने के लिए भागेंगे। इसलिए उनके पास समय है सिर्फ दो हफ्ते, तीन हफ्ते का, जब वो कुछ कर सकते हैं।
दोनों ही फिल्मों में गणपत और tiger3 दोनों में ही ज़बरदस्त वीएफएक्स देखने को मिलेगा, एक्शन भरपूर देखने को मिलेगा। टाईगर श्रॉफ ने अपनी फिल्म के लिए मार्शल आर्ट को पर ख़ास तौर पर ध्यान दिया है, उसको चुना है और इसके लिए बाकायदा चाइनीज़ मार्शल आर्ट की उन्होंने शूटिंग भी की है, उसके साथ काम किया है, जबकि salmankhan जो है अपनी स्टाइल में ही सारी लड़ाई लड़ेंगे। हालांकि हथियारों का, गोलीबारी का, बमों का धूम धड़ाका खूब होगा, लेकिन बम किसके फूटेंगे पर्दे पर, दर्शकों के बीच कौन किसको रोचक बना पाएगा, किसको आकर्षित कर पाएगा, ये समय ही बता पाएगा। लेकिन ये तय है कि दोनों फिल्मों में ज़बरदस्त टक्कर होने वाली है और इस टक्कर को आगे बढ़ाने वाली फिल्में हैं एनिमल, जो दिसंबर के प्रथम हफ्ते में ही, फर्स्ट वीक में ही रिलीज़ हो जाएगी, और दिसंबर के अंतिम समय में जो आएगी फिल्म डंकी, यानी शाहरुख खान की फिल्म, जो एक पारिवारिक ड्रामा फिल्म है। लेकिन ये तय है कि ये पूरा समय यानी अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक का हिंदी सिनेमा के लिए बॉक्स ऑफिस पे धूम धड़ाके वाला होगा। रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल में भी बॉक्स ऑफिस मसाला है। उसमें उनके साथ स्मृति मंधाना तो है ही, बॉबी देओल भी इसमें एक नेगेटिव रोल में नज़र आएंगे और साथ में अनिल कपूर है। यानी कि सितारों की भरमार और एक्शन से भरपूर यह फिल्म है जो गैंगस्टर्स की कहानी पर आधारित है। हालांकि इसके मुकाबले जो साल के अंत में रिलीज़ होने वाली फिल्म डंकी है वो शाहरुख खान की थोड़ी अलग तरह की फिल्म होगी। उनकी पठान और जवान से अलग हट करके वो एक पारिवारिक मसाला फिल्म है जिसमें तापसी पन्नू भी उनके साथ काम कर रही हैं। देखते ये हैं कि ये आने वाले समय की ये जो फिल्में हैं वो क्या कमाल दिखा पाती हैं। radiomanmeet पर अभी तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। उम्मीद करते हैं आप हमेशा हमारे साथ बने रहेंगे और हमारे चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।